Bani park station road, Jaipur, Rajasthan. दोस्तों, ये राम मंदिर का गेट है। इनका निर्माण जो है सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई थी। अगर आप भी जाना चाहते हैं श्री राम को दर्शन करने के लिए तो जयपुर राजस्थान में पड़ता है, वहां जाके आप देख सकते हैं। स्टेशन रोड पे यह मंदिर का बना हुआ है, आप भी जाके वहां से देख सकते हैं। ये एंट्री गेट है, दोनों साइड से जो है फूलों का दुकान है, आप वहां से फूलों लेकर के आप चढ़ावा भी कर सकते हैं। और ये जो है फुहारा टाइप का ये बीच में जो है आप देख रहे हैं ये बना हुआ है। वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये मंदिर है, मेन जो है मंदिर यही है। और इन्हीं के सामने से जैसे हम देखिए जाके हम आपको देखते हैं, दिखाने की कोशिश करते हैं। ये मंदिर है। हम पहले आपको जो दीवारों पे स्टेचू बना हुआ है ऋषियों मुनियों का, सबका हम आपको जो है दिखाते हैं किस टाइप से मंदिर का दीवारों पे जो है बना हुआ है। सभी भगवान देवी देवताओं का जो है फोटो बना हुआ है, लगा हुआ है। शांति बहुत मिलती है अगर आप वहां जाके देखते हैं तो बहुत शांति मिलेगी। तो इस तरीका से जो है हम नज़दीक से दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, आप इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। तो ये है मंदिर का जो है दीवारों पे जो जो ऋषियों मुनियों का जो बना हुआ। तो जब भी आप जाएंगे जयपुर तो ज़रूर आप एक बार दर्शन करने के लिए जाएंगे। और इस प्रकार से आपको सारी मंदिर के अंदर में देखने को मिलेगी। बहुत अच्छा मंदिर है, आप वहां जाके देख सकते हैं जब भी आपकी टूर बने, और वहां जाके आप देख सकते हैं। राम मंदिर है, बनी पार्क स्टेशन रोड के नाम से मशहूर है। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो मैं वीडियो के माध्यम से सब कुछ मंदिर के अंदर क्या-क्या है हम सब कुछ दिखाने दिखा रहे हैं, तो आप ध्यान से देखिए और पूरी वीडियो को जो है वॉच कीजिए। और कहाँ से देख रहे हैं हमें कमेंट ज़रूर कीजिए। तो इस तरीक़ा से जो है सारे ऋषि मुनि देवी देवताओं का जो है बना हुआ है। जो है ये फोटो स्टेचू बना हुआ है। इसी तरीक़ा से सारी देवी देवताओं का जो है आपको फोटो इसमें मिलेगा देखने को। तो आप जाके जयपुर में राजस्थान में आप देख सकते हैं। और ये उसकी पार्क का जो है एक फुहारा सा बना हुआ है, आप वहाँ भी जाके देख सकते हैं। और ये मंदिर के पूरी हम वीडियो दिखाने की कोशिश करता हूँ किस टाइप का है।
ये सामने से है, ये घड़ियां लगी हुई है उसी के कोने पे मंदिर के जब अंडरग्राउंड में जाएंगे। मंदिर शाम को छः बजे खुलती है और साढ़े छः बजे आरती का टाइम होता है। बाकी ठंड और गर्म के मौसम में उस हिसाब से जो है वहाँ बंद होने का, खुलने का टाइमिंग होता है। आप वहाँ जाके देख सकते हैं। जैसे कि ये मंदिर पे हम से जो है तुलसीदास जी महाराज का भी जो है यहाँ पे स्टेचू बना हुआ है, जो रामायण लिखे हुए थे, आप देख सकते हैं। ये हाथ में जो है इनका स्टेचू बहुत सुंदर देखने में लगता है और टोटल जो है स्टोन से बना हुआ है। और देखें तो जब भी आप वहाँ जाते हैं तो वहाँ जा कर के एक बार ज़रूर दर्शन कर लीजिएगा। मैं वीडियो के माध्यम से पूरी मंदिर का जो है दिखावा दिखाई दे रहा है और दिखाने की कोशिश करता हूँ। जब भी आप वहाँ जाएंगे तो ज़रूर एक बार दर्शन के लिए जाएं। मंदिर के जो पीछे वाले हिस्सा है उसी दोनों कोनों पर जो है इस तरीका का जो है आपको देखने को मिलेगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। ये मंदिर का जो है पूरी देखने को जो आपको दिखा रहे हैं, ये सारी इस तरीका से हैं, आप वहां जाएं और देखें। और बात करें मेन मंदिर का, जो राम का मंदिर है वो यहाँ से आपको दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं इस वीडियो में। जब आप उसके अंदर जाएंगे तो उसके अंदर का जो है डिजाइनिंग इस तरीका से जो है बना हुआ है। वहाँ जाएंगे बहुत आत्मा की जो है शांति मिलती है। और गर्मी के मौसम हो या ठंडी के मौसम हो, टाइम उस हिसाब से जो है पंडित जी वहाँ जो है टाइम को निर्धारित करते हैं। सुबह का टाइम कुछ और होता है, शाम का कुछ और होता है। इस तरीका से आप वहाँ जाके देख सकते हैं। मैं वीडियो के माध्यम से पूरी वीडियो हम आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर आप वहाँ नहीं गए हैं तो आप एक बार ज़रूर जाके देखें। तो इस तरीका से हैं, अच्छे अच्छे जो है मंत्र इस पे लिखे हुए हैं, वहाँ बैठ के आराम से पढ़ें और आत्मा की शांति बहुत मिलेगी। हमारा ये राम मंदिर है, Jaipur Rajasthan Bani park station road के नाम से जाने जाते हैं। तो आप जब भी अगर टूर बने जयपुर का तो आप ज़रूर एक बार जाएं। ये पुजारी बाबा हैं जो फूलों जो है हम लोग जो चढ़ाते हैं वो यहाँ पे जाके हम पंडित जी को देते हैं। बहुत अच्छा मंदिर है, आप जब भी जाते हैं तो वहाँ दर्शन के लिए ज़रूर जाएं। स्टेशन रोड पर है, बनी पार्क के नाम से वहाँ जाना जाता है। ये देख रहे हैं सब लोग जो है परिक्रमा जो है कर रहे हैं।
तो इस तरीका से जो है आप परिक्रमा कर सकते हैं। बहुत सुंदर जगह है और दर्शन भी बहुत अच्छे से हो जाता है। तो आप लोग भी वहाँ जाने की कृपया करें। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन दबा लीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।